नमस्कार, Apka Akhbar के इस अंक में आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। वो कहावत है कि घर को आग लग गई घर के चिराग से, तो कांग्रेस पार्टी में राहुल गांधी ऐसा ही चिराग हैं जिनसे कांग्रेस के ही घर को आग लग रही है। राहुल गांधी को लगा कि, और उनके सलाहकारों को जाहिर है कि उनकी, उनके सलाहकारों की सलाह पर ही वो जो बोलते हैं, वो जो कुछ कहते हैं, जो करते हैं, वो सब कुछ सलाह के आधार पर होता है और सलाह के आधार पर काम करना कोई बुराई नहीं है। लेकिन नेता जब सलाह मिलने के बाद अपना दिमाग नहीं लगाता तो उसका वो हश्र होता है जो राहुल गांधी का हो रहा है। पिछड़ा वर्ग की बात या कास्ट सेंसस की बात कर लें, जाति की गणना की बात कर लें या ओबीसी पॉलिटिक्स की बात कर लें, ये कांग्रेस पार्टी का मतलब राहुल गांधी के खानदान का और कांग्रेस पार्टी के पूरे इतिहास में एक सौ अड़तीस चालीस साल के इतिहास में कोई रिकॉर्ड नहीं है कि कांग्रेस पिछड़ा वर्ग के लिए खड़ी हुई हो या उसकी राजनीति का आधार किसी भी राज्य में पिछड़ा वर्ग रहा हो। पिछड़ा वर्ग और कांग्रेस का हमेशा से 36 का आंकड़ा रहा है। राहुल गांधी ये सब जानते हुए भी, और उनकी सरकार जब 2004 से 2014 में यूपीए की सरकार थी तो उसने एक कास्ट सर्वे करवाया था, सोशियो इकोनॉमिक सर्वे कराया था, लेकिन उसकी रिपोर्ट पब्लिश करने की हिम्मत नहीं जुटा पाई। उसके बाद उनकी कर्नाटक में जो सरकार थी siddaramaiah की 2013 से 2018 तक, उसने भी कर्नाटक में जो है कास्ट सर्वे कराया, लेकिन इस, उसकी रिपोर्ट जो है पेश नहीं होने दी। किसी न किसी नाम पर जो है उसको फिर से एक्सटेंशन मिलता रहा या उसमें कुछ और जोड़ने की बात होती रही या फिर नए विशेषज्ञ जोड़ने की बात होती रही, और आज भी वो विवाद का विषय हुआ, बना हुआ है, अभी तक वो पब्लिश नहीं हुई है। ये सब तथ्य जानते हुए भी राहुल गांधी ने कास्ट सेंसस का मुद्दा उठाया, क्योंकि उनको लगा कि इससे वो जो क्षेत्रीय दल हैं और बीजेपी दोनों को घेर सकते हैं, और उनको लगा कि कास्ट सेंसस की जैसे ही वो बात करेंगे देश का सारा पिछड़ा समाज उनके साथ आ जाएगा। उन, उन्होंने इस बात से भी सबक नहीं लिया। अतीत से अगर कुछ सीखने की कोशिश की होती तो पिछड़ा वर्ग के लिए सबसे बड़ा संवैधानिक कदम उठाया विश्वनाथ प्रताप सिंह ने और उनकी सरकार ने। 1990 में पिछड़ा वर्ग आयोग की जो मंडल कमीशन की रिपोर्ट थी उसको लागू किया और उसके बाद चुनाव वो हार गए। जितने वोट उनको 1989 में जितनी सीटें मिली थी उतनी भी नहीं मिली।
उससे बड़ा कदम अभी तक किसी ने उठाया नहीं। लेकिन पिछड़ा वर्ग को एम्पावर करने का काम, जितना बड़ा काम पिछले नौ, साढ़े नौ साल में नरेंद्र मोदी ने किया है, भारतीय जनता पार्टी को तो छोड़िए, किसी भी पार्टी के नेता ने आज तक नहीं किया। यहाँ तक कि जो मंडलवादी पार्टियाँ मानी जाती हैं उन्होंने भी नहीं किया। उन्होंने कुछ जातियों का वर्चस्व बनाए रखा पिछड़ा वर्ग पर, वो चाहे मुलायम सिंह यादव हों, लालू प्रसाद यादव हों, या आज के अखिलेश यादव हों, या तेजस्वी यादव हों, ये यादव कुर्मी दो तीन जातियों को छोड़कर उसके नीचे गए ही नहीं। उनको एम्पावर करने की, संगठन में उनको जगह देने की या सत्ता में भागीदारी देने की कोशिश नहीं की। अब राहुल गांधी ने जो किया है उसका फल उन्हीं को भुगतना पड़ा। पहला जो संकट उनके ऊपर आ रहा है वो कर्नाटक से आ रहा है। कर्नाटक में इस समय कांग्रेस की सरकार है, siddaramaiah फिर से चीफ मिनिस्टर है और वो चाहते हैं कि ये रिपोर्ट जो है वो कैबिनेट में आए, कैबिनेट में पेश हो, उसको एक्सेप्ट करें और उसको लागू करें। तो विरोध कौन कर रहा है? आप कहेंगे भारतीय जनता पार्टी। भारतीय जनता पार्टी का नंबर तो बाद में आएगा। कर्नाटक में जाति की गणना का विरोध, सबसे मुखर विरोध दो बड़े सामाजिक समूह कर रहे हैं, लिंगायत समाज के लोग और वोकालिगा समाज के लोग। और dkshivakumar जो डिप्टी सीएम है वो वोकालिगा सम-, समाज से आते हैं, तो इसलिए उसमें उनकी भी भूमिका है। वोकालिगा महासंघ जो है उसने एक पिटीशन तैयार किया चीफ मिनिस्टर के लिए कि वो कास्ट सेंसस की जो रिपोर्ट है उसको स्वीकार न करें, और उस पर दस्तखत किसके हैं? siddaramaiah के ही डिप्टी सीएम और कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष dkshivakumar के। उसमें उनके एक मंत्री, शिक्षा मंत्री के दस्तखत हैं। उसके अलावा दूसरी पार्टियों के जो वोकालिगा नेता हैं, S M Krishna, H D Deve Gowda, H D Kumaraswamy, उसके, उसके अलावा आर अशोक जो इस समय विधानसभा में प्रतिपक्ष के नेता हैं और भारतीय जनता पार्टी के डिप्टी सीएम भी रह चुके हैं, शोभा करंदलाजे जो केंद्रीय मंत्री हैं, सदानंद गौड़ा जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं और केंद्रीय मंत्री हैं, और मैंने पहले बताया कि उनके शिक्षा मंत्री एमसी सुधाकर, इन सब लोगों के, बाकी लोगों के अलावा इन सब के दस्तखत हैं। और जो सामाजिक संस्थाएं इनसे जुड़ी हुई हैं वोकालिगा समुदाय से, वो, वो भी शामिल हैं। इनकी मांग है कि इस कास्ट सेंसस को लागू न किया जाए, इसकी रिपोर्ट को स्वीकार न किया जाए। dkshivakumar और उनके साथी जिन लोगों ने पिटीशन किया है उनको, उनका कहना है कि हमारे समाज के सम्मान की रक्षा होनी चाहिए। अब समाज के सम्मान की बात कहाँ से आती है ये आगे बताता हूँ, लेकिन ये उनकी मांग है कि इसको लागू कतई न किया जाए। दूसरा सवाल उठता है कि वो क्यों ऐसी मांग कर रहे हैं।
लिंगायत समाज के, आमतौर पर वोकालिगा समाज के लोग और लिंगायत समाज के लोगों में किसी मुद्दे पर कम ही आम सहमति होती है या साथ चलने की कोई कोशिश होती है, लेकिन ये ऐसा मुद्दा है जिस पर दोनों दोनों एक साथ चलने को तैयार है। लिंगायत समाज के लोगों का भी दबाव है कि इस कास्ट सेंसस की रिपोर्ट को स्वीकार न किया जाए, इसको लागू न किया जाए, मुख्यमंत्री इसको रिजेक्ट कर दे। अब देखिए, कांग्रेस पार्टी की सरकार, राहुल गांधी नारा लगा रहे हैं देश भर में घूम घूम कर कि जिसकी जितनी आबादी उसको उतना हक, और कह रहे हैं कि 2024 में अगर कांग्रेस की सरकार बनी केंद्र में तो हम कास्ट सेंसस कराएंगे ऑल इंडिया बेसिस पर। आप अगर अपने शासन वाले राज्य में, एक राज्य में इसे लागू नहीं करवा सकते तो लोग इस बात पर भरोसा क्यों करें कि आपको मौका मिला तो पूरे देश में लागू करेंगे। आपकी सरकार पाँच साल राजस्थान में रही, पाँच साल छत्तीसगढ़ में रही, पाँच साल उससे पहले पंजाब में रह चुकी है, 2022 से हिमाचल प्रदेश में है और सवा साल करीब, डेढ़ साल करीब मध्य प्रदेश में रह चुकी है। आपने कास्ट सेंसस लागू क्यों नहीं कराया? और कर्नाटक में दूसरी बार मौका मिला है ऐसा करने का, फिर भी अभी तक क्यों नहीं लागू हुआ? तो अगर आप अपने राज्य में, अपने शासन वाले, अपनी पार्टी के शासन वाले राज्य में इसे लागू नहीं करा सकते तो आपकी विश्वसनीयता क्या है इस मुद्दे पर? तो अब बात आती है कि ये आत्मसम्मान की रक्षा की बात क्यों हो रही है और लिंगायत समाज और वोकालिगा समाज के लोग एकजुट क्यों हो रहे हैं इस मुद्दे पर। जो कास्ट सेंसस, इसको जो है सोशियो इकोनॉमिक सर्वे का नाम दिया जा रहा है, क्योंकि सेंसस कराने का अधिकार केवल केंद्र सरकार के पास है, राज्य सरकार के पास नहीं है, तो इसलिए इसको सोशियो इकोनॉमिक सर्वे का नाम दिया जा रहा है, जिसमें जातियों की गिनती की गई है। अब एक तो ऐतराज़ इस बात पर है कि ये सर्वे साइंटिफिक ढंग से नहीं हुआ है, तो फिर से होना चाहिए, साइंटिफिक ढंग से होना चाहिए। लेकिन इसकी भी मांग क्यों हो रही? इन तीनों सवालों का को जोड़ दें तो इन तीनों का जवाब एक ही आता है, और वो ये है कि ये जो कास्ट सर्वे हुआ है, सोशियो इकोनॉमिक सर्वे हुआ है, इसकी रिपोर्ट के कुछ हिस्से लीक हुए हैं, और जो लीक हुए हैं हिस्से, उनके मुताबिक जो आम धारणा है, परसेप्शन है, लिंगायत समाज सबसे बड़ा जातीय समूह है कर्नाटक का, और उसके बाद वोकालिगा समाज है। ये मिथ्या है, वास्तविकता इससे अलग है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये वो सर्वे की लीक हुई रिपोर्ट कह रही है कि जितनी संख्या उनकी आबादी में जितना उनका प्रतिशत बताया जाता है, जितनी हिस्सेदारी बताई जाती है, दरअसल उतना है नहीं।
तो इन दोनों समाज के लोगों को लगता है कि अगर इस तरह की रिपोर्ट बाहर आई तो उनका जो राजनीतिक वर्चस्व है उस पर प्रश्न चिन्ह लग जाएगा, कर्नाटक की पूरी राजनीति बदल जाएगी। लेकिन siddaramaiah को इसमें अवसर नजर आ रहा है। उनको लग रहा है कि इस सर्वे की रिपोर्ट वो अगर लागू कर देते हैं तो पिछड़ों के सर्वमान्य नेता बनने का अवसर है, फिर उनको उनकी लीडरशिप को चैलेंज करने वाला कोई नहीं होगा। इस बात को सबसे अच्छी तरह से समझ रहे हैं dkshivakumar, इसलिए वो इससे किसी भी हालत में रोकने की कोशिश कर रहे हैं। वरना सरकार की जो पॉलिसी है उसी सरकार के डिप्टी सीएम रहते हुए वो उस नीति का विरोध क्यों करेंगे। तो राहुल गांधी के सामने समस्या ये है कि ये जो इंटरनल फाइट है कास्ट सेंसस को लेकर कर्नाटक कांग्रेस में, उसको कैसे सुलझाएंगे। ये तो एक मुद्दा है, उसको शायद किसी तरह सुलझा भी लें। लेकिन दूसरा मुद्दा उससे बड़ा है कि कर्नाटक की राजनीति में इस सेंसस की रिपोर्ट के सार्वजनिक होने के बाद जो भूचाल आएगा, राजनीतिक भूचाल आएगा, उससे कैसे निपटेंगे। क्योंकि ये तय बात है कि इस रिपोर्ट को कोई स्वीकार नहीं करेगा। बिहार में जो जाति गणना कराई है नीतीश कुमार ने, उसकी विश्वसनीयता को लेकर सवाल उठ रहे हैं, लेकिन उसकी विश्वसनीयता को लेकर सवाल उसकी रिपोर्ट सार्वजनिक होने के बाद उठे। यहाँ कर्नाटक में उस रिपोर्ट के सार्वजनिक होने से पहले से उठ रहे हैं, उसके साइंटिफिक ढंग से न होने की बात उठाई जा रही है और कहा जा रहा है कि इसको रिजेक्ट किया जाना चाहिए, फिर से सर्वे होना चाहिए। राहुल गांधी का अभी तक इस पर कोई बयान नहीं आया। 2024 का लोकसभा चुनाव लगातार नज़दीक आता जा रहा है। आप कल्पना कीजिए कि अगले एक दो तीन महीनों के अंदर अगर कर्नाटक में ये राजनीतिक विस्फोट होता है तो उसका असर सिर्फ कर्नाटक तक सीमित नहीं रहेगा। कांग्रेस की विश्वसनीयता पर राष्ट्रीय स्तर पर सवाल उठेगा। वो जो सामाजिक न्याय की बात करती है, वो जो जाति गणना की बात करती है, जिसकी जितनी आबादी उतने हक की बात करती है, दरअसल वो एक खोखला नारा है। वो, वो इस मुद्दे को एक राज्य में जो पार्टी लागू नहीं कर पा रही है वो पूरे देश में कैसे लागू करेगी। तो राहुल गांधी ने ऐसा मुद्दा छेड़ा है, ये, ये सोचकर उन्होंने ये मुद्दा उठाया कि इससे बीजेपी और बाकी क्षेत्रीय पार्टियां जो हैं वो कटघरे में खड़ी हो जाएंगी, वो फंस जाएंगी। खासतौर से उनकी नज़र बीजेपी पर थी। लेकिन दूस-, कहते हैं कि दूसरों के लिए जो गड्ढा खोदते हैं अक्सर खुद ही उसमें गिर जाते हैं। तो राहुल गांधी की वही हालत होने जा रही है। कांग्रेस पार्टी के लिए कास्ट सेंसस का मुद्दा गले में लटका हुआ पत्थर है और उस पत्थर को गले में लटकाकर वो पानी में उतर चुकी है। नतीजा क्या होगा बताने की ज़रूरत नहीं है। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।